हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, एक अगस्त दो हज़ार अठारह की Prelims Updater Series में आपका स्वागत है। यहाँ पे हम इंपॉर्टेंट न्यूज़ और डिस्कस करने वाले हैं the Hindu, P I B, news on A R, इसके बाद योजना की जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती हैं उनको हम ऑलमोस्ट यहाँ पे कवर है वो करते हैं। तो चलते हैं आज की हमारी डिस्कशन की तरफ। आज सबसे पहले जो आर्टिकल आया है वो है जयपुर के बारे में। कंटेक्स्ट ये है कि जयपुर को यूनेस्को की हेरिटेज साइट पे इंक्लूड करने के लिए गवर्नमेंट ने अभी प्रस्ताव है वो रखा है। तो देखो इसके बारे में दो तीन फैक्ट्स हमें थोड़ा पता होना चाहिए कि एक तो इससे क्या क्या बेनिफिट होगा। अगर जयपुर है वो यूनेस्को हेरिटेज साइट में इंक्लूड हो जाएगी तो इस, एक, एक तो इससे क्या क्या मतलब कहाँ कहाँ जो रोजगार वगैरह क्रिएट होंगे या फिर किसी के बेनिफिट जयपुर को होने वाले हैं, इसके साथ ही क्या प्रोसीजर वगैरह होती है, थोड़ा एक बार उसके हम बारे में देख लेते हैं। देखो अगर बात करें यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की तो इंडिया के अंदर total thirty seven world heritage site है वो है। अब हर देश के पास एक्चुअली जो भी कंट्री यूनेस्को की मेंबर होती है उसके पास ये अथॉरिटी होती है कि वो हर साल एक ही जगह को या मतलब एक जो भी आप बोल सकते हो एक साइट है उसको एक तरह से नॉमिनेट कर सकती है कि भाई इसको हेरिटेज साइट का दर्जा वो दिया जाए। तो इस बार इंडिया ने प्रस्ताव रखा है कि भाई क्यों ना जयपुर है इसको दर्जा वो दिलाया जा सके, क्योंकि देखो जो ओल्ड जयपुर है वो पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है और उसको काफ़ी कल्चरल वैल्यू भी काफ़ी होती है। वहाँ पे जो हैंडीक्राफ्ट है वो भी बहुत फेमस है। इवन जैसा कि हमने पढ़ा आर्ट एंड कल्चर में कि वहाँ पे सांगानेरी प्रिंट है वो बहुत फेमस है, वहाँ पे जो हैंडमेड कागज़ है उसका भी इंडस्ट्री वगैरह है, तो उसके बारे में काफ़ी सारे फैक्ट्स वहाँ पे आ जाते हैं। तो इसीलिए गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि जयपुर को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है उसका दर्जा दिलाया जा सके। इससे देखो बेनिफिट ही होने वाले हैं, एक तो पर्यटन है वो भी बढ़ेगा, डोमेस्टिक पर्यटन हो चाहे इंटरनेशनल पर्यटन की हम बात करें। इसके साथ ही इंप्लॉयमेंट है उसमें वृद्धि होने वाली है। इसके साथ ही बात करें इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके लिए फंड मिलेगा अलग से और काफ़ी अच्छे ग्रोथ है वो देखने को मिलेगी। इसके साथ ही जयपुर के जो हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट प्रोडक्ट हैं इनको वर्ल्ड लेवल पे दर्जा वो मिलेगा और मतलब कहीं ना कहीं इंटरनेशनल लेवल पे भी इसकी बिक्री वगैरह वो की जा सकी और इसकी जो वैल्यू है मतलब ऑल ओवर जयपुर की जो वैल्यू है प्रतिष्ठा है वो यहाँ पे बढ़ने वाली है। तो ये कुछ बेनिफिट जयपुर को होने वाले हैं। तो थोड़ा बेसिक फैक्ट हमने देख लिया कि भी क्या क्या होता है, क्या क्या प्रोसीजर है। अब बात करें हम यूनेस्को की, तो जैसा कि हमें पता है कि यू एन की एक स्पेशल एजेंसी है जिसका बेसिकली काम हो एजुकेशन सेक्टर में है, साइंस सेक्टर में है। इसके साथ ही ये ह्यूमन क्राइसिस है उसके लिए भी काम करती है, ह्यूमन राइट्स के लिए भी काम करती है। तो वो सारे फैक्ट्स यहाँ पे आ जाते हैं। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल आया है वो आया है nature criminal law amendment bill दो हज़ार अठारह के बारे में। कंटेक्स्ट ये है कि लोकसभा ने भी क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट बिल दो हज़ार अठारह इसको पास कर दिया है। तो इसके फीचर्स हम देख लेते हैं क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट बिल हो जाता है। इसको एक्चुअली पब्लिक डिमांड के लिए पहले रखा भी गया था जब ये ड्राफ्ट तैयार किया गया था, इसके बाद ही इसको एक बिल है वो पेश किया गया था और अभी यह एक्ट बन जाएगा जब प्रेसिडेंट की इसको अनुमति है वो मिल जाएगी। तो देखो बात करें हम I P C की धारा, इसके साथ ही हम करें कोड ऑफ क्रिमिनल जो प्रोसीजर है और जो पोस्को एक्ट है इसके अंदर भी अमेंडमेंट है वो किया गया है। क्यों? क्योंकि हमारे देश में रेप है वो लगातार बढ़ते जा रहे थे, तो जो भी रेप के आरोपी हैं इनको सज़ा मिल सके, इनको उचित दंड है वो मिल सके, इसके लिए रूल रेगुलेशन है वो थोड़ा टाइट करने की बात है वो आई थी और इसीलिए क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट बिल दो हज़ार अठारह है वो लेके आ गया था। तो इसमें बेसिकली डेथ पनिशमेंट का प्रावधान है वो किया गया है कि अगर बारह साल से कम ईयर की छोटी बच्ची के साथ अगर रेप होता है तो उसको डेथ पनिशमेंट मतलब उसको मृत्युदंड भी दिया जा सकता है।
इसके साथ ही इसमें अलग अलग प्रावधान रखे गए हैं कि जैसे अगर वुमेन के साथ रेप होता है तो एट एनी कॉस्ट दस साल से कम स्कीम की सज़ा नहीं होगी, मतलब मिनिमम दस साल की सज़ा उसको होनी है। इसके अलावा अगर सोलह साल से कम उम्र के बच्चे के साथ रेप होता है तो उसको बीस साल की सज़ा या फिर आप बोल सकते हो आजीवन कारावास। अगर सोलह साल से कम उम्र के बच्चे के साथ गैंग रेप होता है तो उस कंडीशन में उसको आज जो भी आरोपी है उन सबको आजीवन कारावास है वो यहाँ पे दिया जाएगा। इसके साथ ही यहाँ पे एक फोकस ये किया गया है को किया गया स्पीडी इन्वेस्टिगेशन पे। तो देखो स्पीडी इन्वेस्टिगेशन का मतलब यहाँ पे यह है कि जो भी ऐसे रेप के केसेस हैं उनको मैक्सिमम दो महीने के अंदर सॉर्ट आउट है वो करना होगा। और फिर इसके अलावा अगर वापस से अपील वगैरह की जाती है तो मतलब एट एनी कॉस्ट छः महीने से ज़्यादा केस वो नहीं चल सकता, मतलब विद इन सिक्स मंथ तो हमें सोल्यूशंस करना ही होगा, चाहे दोबारा अपील जाहिर की गई हो चाहे कुछ भी किया गया हो, छः महीने से ज़्यादा तो एट एनी कॉस्ट भी उसको एक्सटेंड है वो नहीं किया जा सकता। अब यहाँ पे एक प्रीलिम्स का इफेक्ट और बन जाता है, वो ये बन जाता है कि कौन से स्टेट हैं जिन्होंने डेथ पनिशमेंट का प्रावधान किया है गैंग रेप के लिए। तो वो सबसे पहले बात करें तो वो क्या है मध्य प्रदेश ने, तो ये फैक्ट्स यूपीएससी पूछ सकती है। सेकेंड नंबर पे राजस्थान है, फिर हरियाणा, फिर बाकी स्टेट धीरे धीरे करते जा रहे हैं। तो मैंने आपको ध्यान रखना कि सबसे पहले मध्य प्रदेश ने ये स्टार्टिंग है वो की गई थी। तो इसके बारे में देखो बात बेसिकली यूपीएससी की बार क्वेश्चन है वो पूछ लेती है, क्योंकि देखो काफ़ी इंपॉर्टेंट बिल है। आज के टाइम पे वुमेन एम्पावरमेंट की अगर हम बात करें, अगर हमारी सोसाइटी की बात करें तो रूल रेगुलेशन टाइट होने का जब बात आती है तो इसलिए कहीं ना कहीं इस बिल के जो पॉइंट्स हैं वो एक तो हम मेंस के आंसर राइटिंग में भी यूज़ है वो कर सकते हैं, क्योंकि देखो आंसर राइटिंग में अगर हम जो नई जो पॉइंट्स हैं उनको अगर ऐड करते हैं तो ये पता चलता है एग्जाम को कि हाँ यार इसने करंट से जो चीज़ें रिलेटेड की है इसका तो उन्होंने काफ़ी अच्छा आंसर अट्रैक्टिव है वो लिखा है। तो ये कुछ फैक्ट्स हमें पता होना चाहिए। नेक्स्ट जो आर्टिकल आया है वो है इसरो के बारे में। इसरो का एक मिशन है जिसका नाम है डीप ओशियन मिशन, उसको लेके आया है अभी ये। कंटेक्स्ट यह है कि भी सेंट्रल गवर्नमेंट ने अनुमति दी थी और इसी के बाद ही देखा जाए तो अर्थ और साइंस मिनिस्ट्री के द्वारा एक ड्राफ्ट भी तैयार किया गया था, इसके लिए ब्लूप्रिंट है वो तैयार किए गए थे ओशियन मिशन के लिए। तो इसकी देख लेते हैं क्या बेसिकली इसमें इसरो है अपनी रिसर्च वगैरह करेगा ताकि काफ़ी अच्छा बेनिफिट हो। अब कंटेक्स्ट तो हमने देख लिया कि भाई इसरो है वो एक मिशन चला रहा है, basically earth and science ministry के द्वारा मिशन है वो लाया जा रहा है। मिशन का नाम है डीप ओशियन मिशन, या बोल सकते हो कि ओशियन मिशन के नाम से। देखो इसमें यह है कि हमारे देश का जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है ई ई जेड जो उसको बोलते हैं, जैसे ये मान लो कि हमारा देश हो गया यहाँ पे, तो ये दो ओशियन वाला एरिया हो गया, तो इससे दो सौ नॉटिकल माइल का जो एरिया होता है ना, इस वाले एरिया को बोलते हैं एक्सक्लूसिव एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। तो इस वाले एरिया के अंदर डीप रिसर्च वगैरह, देखो आपको पता है कि ओशियन काफ़ी गहरा होता है, तो उस एरिया के अंदर अगर रिसर्च वगैरह करनी है तो हमें नए तरीके के इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत होती है, अच्छी क्वालिटी के हमें और भी जो इंस्ट्रूमेंट है वो चाहिए। इसके साथ ही हमें नई रिसर्च वगैरह करनी है तो पैसा वगैरह तो चाहिए चाहिएगा। इसके साथ ही नए जो वहाँ पर रिसर्च करने के लिए रिसर्च वर्कर्स हैं, साइंटिस्ट हैं, उनकी ज़रूरत होती है। तो उस सबको प्रमोट करने के लिए वहाँ पर काफ़ी फोकस है वो किया जाएगा, मतलब डीप ओशियन रिसर्च है उस पर फोकस किया जाएगा, मतलब गहराई में रिसर्च है वो की जाएगी।
जैसे कि आपको मैं दिखा दूं, जैसे ये मान लो कि ओशियन है, इसमें आप देख सकते हो कि ओशियन का पेंदा या तल बोल सकते हो, इसमें यहाँ पे रिसर्च की जा रही है काफ़ी गहराई में। तो यहाँ पे जो इंस्ट्रूमेंट है उनको अलग तरीके से यूज़ करना होता है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा पानी का प्रेशर होता है इस वाले एरिया में। तो यहाँ पे अलग तरीके की मशीनरी यूज़ होती है, रोबोट्स वगैरह का यूज़ किया जाता है, किस तरीके से लाइट की सप्लाई वगैरह बहुत सा कुछ देखना पड़ता है। तो इसी रिसर्च के लिए अभी ये प्रोग्राम है वो चलाया गया। तो थोड़ा हमें इसके बारे में पता होना चाहिए कि डीप ओशियन मिशन है वो क्या है। इसमें बेसिकली क्या किया जाएगा, ओशियन के देखो जो गहराई वाला एरिया है उसमें माइनिंग वगैरह पे फोकस किया जाएगा कि वहाँ पे खुदाई वगैरह की जा सके, रिसर्च वगैरह की जा सके। इसके साथ ही मेन फोकस ये रहेगा कि एक तो ऑफशोर विंड के प्लांट है वो लगाए जा सकें, और अहम बात एक ये किया जाएगा कि ऐसे व्हीकल हैं वो तैयार किए जाएँ जो कि ओशियन के अंदर लगभग छः हज़ार मीटर की जो गहराई होती है ना वहाँ पर काम कर सकें। क्योंकि देखो छः हज़ार मीटर का मतलब क्या होगा कि छः किलोमीटर, मतलब ओशियन के अंदर हम छः किलोमीटर गहराई में जाएंगे तो वहाँ पे ऐसे इंस्ट्रूमेंट हमारे पास होने चाहिए, व्हीकल वगैरह, जिनकी हेल्प से हम ट्रेवल कर सकें, मतलब एक तरीके से, ताकि हमारा जो काम है वहाँ पे आसान है वो हो जाए। तो ऐसे व्हीकल वगैरह का निर्माण बेसिकली किया जाएगा। तो ये मिशन आपको ध्यान रखना है, पाँच साल का बेसिकली ये मिशन है और अभी इसकी स्टार्टिंग है वो की गई है। इसके साथ ही हम करंट की एक न्यूज़ और कनेक्ट है यहाँ पे वो कर लेते हैं, वो आ जाती है यहाँ पे I S A के द्वारा, इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी, इसी से रिलेटेड है, इसीलिए मैंने उस न्यूज़ को यहाँ पे ऐड है वो किया है। देखो कंटेक्स्ट ये था, वो आपको बता दूं कि इंडिया को पिचहत्तर हज़ार स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है वो मिला था सेंट्रल इंडियन ओशन बेसिन में। मतलब हम कह सकते हैं जो ये अपना इंडिया हो गया और इंडिया के आसपास वाला जो एरिया होगा ना, इस वाले एरिया के अंदर पिचहत्तर हज़ार किलोमीटर का एरिया दिया गया था इंडिया को यू एन की जो है ना सीबेड अथॉरिटी उसके द्वारा, ताकि इस वाले एरिया के अंदर जो पॉलीमेटेलिक नोड्स है ना उनको एक्चुअली नोड्स हैं इनको कहीं ना कहीं एक्सप्लोर है वो किया जा सके और इनका ढंग से यूज़ है वो किया जा सके। अब बात करें पॉलीमेट पॉलीमेटेलिक नोडल्स की बात करें तो ये बेसिकली होते क्या हैं वो आपके दिमाग में क्वेश्चन आया होगा। देखो पॉलीमेटेलिक नोडल्स होते हैं ना, इनका मतलब यह है कि जो ओशियन के अंदर काफ़ी कॉम्प्लेक्स मात्रा में जो चीज़ें पाई जाती हैं, जैसे कि मैग्नीशियम हुआ, वहाँ पे आयरन भी पाया जाता है, निकल भी पाया जाता है, कोबाल्ट भी पाया जाता है, जो ऐसी चीज़ें होगी ओशियन के अंदर मिनरल्स वगैरह, उनको कहते हैं यहाँ पे पॉलीमेटेलिक नोडल्स। तो ये आपको ध्यान है वो रखना है। तो इसलिए इंडिया को इंडियन ओशन के अंदर मौका दिया है कि भाई आप यहाँ पे रिसर्च वगैरह कीजिए और इनको एक्सप्लोर कीजिए, क्योंकि इंडिया की एनर्जी सिक्योरिटी के लिए भी काफ़ी अहम है, वो हो जाते हैं। तो ये कंटेक्स्ट भी हमें यहाँ पे ध्यान रखना है। अब देखो अगर इंडिया को पॉलीमेटेलिक नोडल्स निकालने हैं तो इसलिए ऑब्वियसली डीप सी रिसर्च की जरूरत होगी और इसीलिए गवर्नमेंट ने मिशन है वो चला है। अब हम बात करें इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी की, तो वो एक यू एन की स्पेशल एजेंसी है। ये चीज़ तो हो गई कंफर्म कि भाई यू एन की जो एक स्पेशल एजेंसी है वो हो गई यहाँ पे इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी। काम क्या है इसका? काम यह है कि ओशियन के अंदर जो भी चीज़ों को एक्सप्लोर किया जाता है, उत्पादन किया जा रहा है, जैसे मरीन प्रोडक्ट, नॉन लिविंग की बात यहाँ पे बेसिकली की जा रही है। मतलब जो मेटेलिक चीज़ें जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पे जो पॉलीमेटेलिक नूडल्स हो गए ना, जैसे निकल हुआ, मैग्नीशियम हुआ, ऐसी जो चीज़ें वहाँ पे मेटल्स वगैरह पाई जा रही है, धातु वगैरह, उनको एक्चुअली वहाँ पे एक्सप्लोर है वो किया जा सके, बाहर निकाला जा सके। इसके लिए बेसिकली इसका निर्माण है वो किया गया इंटरनेशनल वाटर में, ताकि ऐसा नहीं हो कि हर देश अपनी मनमर्जी के अकॉर्डिंग काम कर सकें। और एक इंपॉर्टेंट फैक्ट यह था कि लास्ट ईयर है वो इंडिया इसका मेंबर है, काउंसिल ऑफ इसका जो इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी की जो काउंसिल है इसका री मेंबर है वो री इलेक्ट हुआ था।
मतलब क्या है, India international sea bed authority का मेंबर है वो दोबारा से रिइलेक्ट हुआ था लास्ट ईयर, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट बन जाता है। इसलिए इंडिया को अभी मौका मिला कि भाई इस वाले एरिया में रिसर्च वगैरह कर सके और इंडिया इसलिए इसको प्रमोट है वो कर रहा है। तो ये न्यूज़ हमें यहाँ पे ध्यान वो रखनी है। अगली जो बात हम यहाँ पे करते हैं वो आती है सी आर I F के बारे में, central road and infrastructure fund के बारे में। कंटेक्स्ट ये है कि जो सी आर I F है ना, ये central road and infrastructure fund, ये पहले तो आता था road and transport highway ministry के अंतर्गत, बट अभी इसको शिफ्ट कर दिया गया है, वो कर दिया गया है फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत, क्योंकि इसका जो एडमिनिस्ट्रेटिव प्रशासन था ना वो रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री में था, तो इसलिए काफ़ी दिक्कत हो रही थी, तो अब इसको ट्रांसफर किया है फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि central road and infrastructure fund है, इसका एडमिनिस्ट्रेटिव जो कंट्रोल है वो अब फाइनेंस मिनिस्ट्री के डिपार्टमेंट है इकोनॉमिक ऑफ अफेयर, उसके अंदर ट्रांसफर है वो कर दिया गया है। पहले आता था रोड एंड ट्रांसपोर्ट हाईवे। तो ये फैक्ट आप अच्छा से याद है वो कर लेना, इस पर क्वेश्चन यहाँ पे बन जाता है, क्योंकि जहाँ पे मिनिस्ट्री चेंज वगैरह हो रही है, कोलेब्रेशन हो रहा है, तो वो फैक्ट्स इंपॉर्टेंट हो जाता है। बेसिकली जो central road and infrastructure fund है, इसको दो हज़ार में central road and fund act दो हज़ार के तहत बनाया है वो गया था। उस दौरान इसका मोटो ये था कि जो हमारे देश में रोड इंफ्रास्ट्रक्चर है इसको बूस्ट किया जाए इसके लिए। अब आपके दिमाग में आएगा भाई इसमें पैसा कहाँ से आएगा फिर, अगर गवर्नमेंट ने ये तो कह दिया कि हाँ ठीक है हम इसको रोड इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाएंगे, तो इसके लिए जो पैसा है वो आता था हमारे देश में जो भी एक्साइज ड्यूटी लगाई जाती है पेट्रोल और डीजल पे, वो सारा पैसा central road and infrastructure fund में हो जाता था। स्टार्टिंग में इसका नाम था वो था सेंट्रल रोड फंड। इसके बाद में जब दो हज़ार अठारह का जो बजट लाया गया था इसी बार, तो इसका नाम वो चेंज कर दिया central road and infrastructure fund. नाम इसलिए चेंज किया गया क्योंकि पहले जो ये नाम था इससे साफ साफ ये दिख रहा था कि इसका जो पैसा है वो सिर्फ रोड इंफ्रास्ट्रक्चर में यूज है वो कर सकते हैं। तो अभी सॉरी अभी गवर्नमेंट ने इसकी डायमेंशन चेंज कर दी है इस बार के बजट में, ताकि सेंट्रल जो रोड फंड था दो हज़ार वाला, इसको अभी यूज़ है वो रेलवे में भी किया जा सके इसका पैसा, वाटरवेज में भी इसका पैसा यूज किया जा सके, सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर पे भी फोकस है वो किया जा सके, इसके साथ मेडिकल कॉलेज है वहाँ पे भी इसका पैसा इन्वेस्ट किया जा सके। मतलब जो पैसा है उससे डायमेंशन बढ़ा दिए। पहले तो केवल पैसा देखा जाए तो सिर्फ और सिर्फ रोड इंफ्रास्ट्रक्चर पे फोकस किया जा रहा था, बट अभी और तरह के जो इंफ्रास्ट्रक्चर हो गए, सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, इन सब पे भी इसका पैसा है वो यूज़ किया जा सकता है। तो ये दो हज़ार अठारह में गवर्नमेंट ने किया था, अब जो बजट आया था उस दौरान। तो ये दोनों इफेक्ट्स आपको ध्यान रखने कि इसका पैसा यूज़ कहाँ होता है। यूपीएससी पूछ सकती है कि ओनली रोड इंफ्रास्ट्रक्चर, तो जहाँ ओनली आ जाता है ना भैया वहाँ पे दाल काली है वो हो ही जाती है, तो ये ध्यान है वो रखना है। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल आया है वो है इंटरनेशनल टाइगर डे के बारे में। देखो हर साल है उनतीस जुलाई को इंटरनेशनल टाइगर डे या वर्ल्ड टाइगर डे है वो मनाया जाता है, तो ये हमें ध्यान रखना है। कब से स्टार्ट हुआ ये हम देख लेते हैं। दो हज़ार दस में सेंट पीटर्सबर्ग में टाइगर समिट हुआ था, उस दौरान ये डिसाइड है वो किया गया था कि भाई हर साल उनतीस जुलाई है उसको हम वर्ल्ड टाइगर डे बोल दो या ग्लोबल टाइगर डे बोल दो या फिर इंटरनेशनल टाइगर डे उसके तौर पे मनाएंगे।
मेन मोटो इसका साफ साफ ये था कि टाइगर प्रोटेक्शन है, इसको प्रमोट करना है, इसके टाइगर का जो नेचुरल हैबिटेंट हो गया, आवास हो गया, इसको हमें बनाए रखना है ताकि टाइगर्स की पॉपुलेशन कम ना हो। इसके साथ ही मेन बात ये थी कि लोगों को अवेयर किया जाएगा कि एटलीस्ट लोगों को एक दिन पता तो चले ना कि हाँ भैया हमें टाइगरों की भी बचा हुआ रक्षा है वो करनी है। तो ये अवेयरनेस के प्रोग्राम है वो चलाए गए थे। ये बेसिकली इसका मेन मोटो है वो किया गया था। अब हम बात करें कुछ और ज़्यादा फैक्ट्स की, तो वो हम बात करते हैं National Tiger Conservation Authority N T C A के द्वारा। इसके बारे में यूपीएससी ने क्वेश्चन भी पूछा था I think हाँ दो हज़ार सोलह में, कि ये ये पूछा था यूपीएससी ने कि आजकल न्यूज़ में एम एम स्ट्रिप्स के नाम ये पूछा था, M strips S T R I P E S, कि भैया एम स्ट्रिप्स आजकल न्यूज़ में किससे रिलेटेड है, तो ये बेसिकली टाइगर की मोबाइल मॉनिटरिंग सिस्टम से रिलेटेड है। तो ये फैक्ट्स हमें वहाँ पे ध्यान है वो रखना था। तो यूपीएससी कई बार ऐसे कीवर्ड को फोकस है वो कर लेती है, तो ध्यान रखना है कि नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी है। चलो आप ये बताइए कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो बन जाता है। ये एक्चुअली इसके द्वारा मैंने फोकस ये किया था कि हमारे देश में जो भी टाइगर वगैरह है ना, इनकी मोबाइल से मॉनिटरिंग की जा सके, फॉरेस्ट गार्ड वगैरह है इनकी हेल्प से, तो ये इसका प्रावधान है वो किया गया था। इसके साथ ही वर्ल्ड बैंक का एक ग्लोबल टाइगर इनिशिएटिव प्रोग्राम भी चलाया गया है, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। मतलब इसमें वर्ल्ड बैंक ने पैसा वो दिया है। इसका मेन मोटो ये है कि जो टाइगर्स की पॉपुलेशन है उसको बढ़ाया जा सके, ये इसका बेसिकली प्रावधान है वो किया गया है। तो ये हमें ध्यान है वो रखना है कि ग्लोबल टाइगर इन्वेस्ट जो सॉरी इनिशिएटिव प्रोग्राम है वो वर्ल्ड बैंक का एक प्रोग्राम है। मोटो यह है कि टाइगर की पॉपुलेशन को डबल करना है। इसके बाद में जो अगली न्यूज़ हमारी वो आई है मोबाइल ओपन एक्सचेंज जोन के बारे में। तो इंडिया का पहला जो मोबाइल एक्सचेंज जोन है वो एक्चुअली ओपन किया गया है नोएडा में, ये कंटेक्स्ट है, तो ये चीज़ हमें ध्यान है वो रखनी है। वैसे भी आपको पता है कि रिसेंटली सैमसंग है उसने सबसे बड़ी अपना जो ऑफिस है, आप बोल सकते हो एक तरीके से कंपनी है, वो यहाँ पे खोली है ताकि मोबाइल का प्रोडक्शन है वो बढ़ाया जा सके। तो वैसे ध्यान रखना आपको कि नोएडा है वहाँ पे मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग काफ़ी बड़ी तादाद मात्रा में होते हैं, तो अगर आपको एग्जाम में ध्यान भी नहीं हो फैक्ट्स तो भी आप थोड़ा बहुत एलिमिनेट करके जुगाड़ है वो कर सकते हो। देखो ये यूपी गवर्नमेंट और जो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर है इन दोनों के बीच में भी एम ओ you sign हुआ था। और आपको पता है कि यूपी में इन्वेस्टर्स के लिए प्रोग्राम भी चलाया गया था, यूपी इन्वेस्टर्स प्रोग्राम। उसके तहत ये बात की गई थी भाई कि यूपी के अंदर, मतलब नोएडा यूपी में ही आता है बेसिकली और एन सी आर वाले एरिया में, कि वहाँ पे इन्वेस्टमेंट है वो बढ़ाई जा सके। और इसीलिए इसका फ़ायदा क्या होगा, ये जो वो मोबाइल ओपन एक्सचेंज जोन है ना, इसका मेन बेनिफिट तो ये होगा कि जो भी मोबाइल प्रोड्यूसिंग कंपनी है या फिर मोबाइल के जो सेलर हैं, डिस्ट्रीब्यूटर वगैरह है ना, उनको एक माहौल मिलेगा ताकि वो वहाँ पे अपनी ग्रोथ है वो कर सके एक तरीके से। मतलब एक तरीके से उनको इकोसिस्टम है, माहौल है वो दिया जा रहा है मोबाइल इंडस्ट्री के लिए। वहाँ पे क्या होगा, एक प्लेटफॉर्म मिलेगा उनको, तो इससे जो रिटेलर और जो डिस्ट्रीब्यूटर है वो एक साथ आएंगे, स्टार्टअप से कंपनियाँ वो आएंगी, इन्वेस्टर्स करने वाली, इसके साथ मोबाइल कंपनियों के साथ जो प्रमोशन वगैरह होंगे वो सारे काम बेसिकली यहाँ पे वो किए जाएंगे। क्योंकि देखो जैसा आप जानते हो कि कोई भी मोबाइल कंपनी ऐसा तो नहीं है कि वो सारे पार्ट्स खुद ही बनाती है, तो अगर उसे कोई पार्ट कहीं से बाई करना है तो वो भी उनको यहाँ पे सप्लायर वगैरह बायर सब कुछ यहाँ पे अरेंज हो जाएंगे। तो एक तरीके से एक ऐसा सिस्टम है वो बनाया गया। तो ये ध्यान रखना है कि इंडिया का पहला मोबाइल ओपन एक्सचेंज जोन है वो नोएडा में ओपन है वो किया गया है। तो ये कुछ आज की न्यूज़ थी जो हमने यहाँ पे डिस्कस है वो किए हैं। तो फिलहाल की डिस्कशन में इतना ही है। Thank you very much for discussion.